मतदाताओं में कितनी उत्सुकता, कितना उल्लास यहां पर उनके बीच दिख रहा है, क्योंकि लगातार News24 मतदाताओं से अपील कर रहा है कि बड़ी संख्या में घर से निकलिए और देखिए पहले मतदान और फिर जल, जलपान, इसी को फॉलो कीजिए।
चलिए ठीक है, अब बारामती का रुख कर लेते हैं। हॉट सीट है और Rajeev Ranjan मेरे सहयोगी वहां पर मौजूद हैं और उन्होंने वहां के लोगों से भी बातचीत की है। तो राजीव, सीधा सवाल, चाचा भतीजे इस बार मैदान में हैं और इस बार अजीत पवार की भूमिका में युगेंद्र नजर आ रहे हैं, क्या लगता है?
देखिए, पूरे देश की 543 लोकसभा सीटों में सबसे ज्यादा विकास किसी लोकसभा सीट में हुआ है तो बारामती में हुआ। और देश में हजारों विधानसभाओं और Maharashtra की इस 288 विधानसभा सीट में सबसे ज्यादा विकास अगर कहीं हुआ है तो बारामती में हुआ। अजीत पवार यहां से सबसे ज्यादा वोटों से पिछली बार विधानसभा का चुनाव Maharashtra में जीते थे। मैं बारामती में हूं और यहां पर सिर्फ एक बात की चर्चा है कि साहेब ने ज्यादा काम किया यानी शरद पवार ने या अजीत पवार ने। ये दोनों हमेशा साथ साथ रहते थे। पहला ये विधानसभा चुनाव, इसके पहले लोकसभा हुआ था, पहला विधानसभा चुनाव है जिसमें अजीत पवार शरद पवार ही लड़ गए और बारामती के लोगों के समझ नहीं आ रहा है। मैं अपने कार्यक्रम में और वैसे भी दिखाता रहता हूं। तो आप, मैं एक स्कूल में पहुंचा हूं, पहले आप स्कूल की बिल्डिंग देख लीजिए और कोई एक ऐसी एक बिल्डिंग नहीं है बारामती में। आप देखेंगे तो सारे स्कूल्स और सारी जो इस शैक्षणिक संस्थाएं इसी तरह की बिल्कुल मेंटेन्ड, सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, सब ऐसे ही स्कूल हैं। और देखिए बारामती के लोग, एक अगर आप तस्वीरों में देखें तो चाहे आप दिल्ली मुंबई के किसी पॉश इलाके, पॉश सोसाइटी के पोलिंग बूथ पर जाएं और बारामती जो कि पुणे का एक तालुका है, आप यहाँ के लोगों को देखें। और यहाँ मैं आपको बताऊं, यहाँ आने के बाद आपको लगता है कि एक नेता या उसके परिवार या उसका परिवार उस पूरे इलाके को कितना बदल सकता है, ये बारामती में आके पता चलता है। बहरहाल मज़ेदार बात यह है कि साहेब और दादा आमने सामने है और बात इसकी है कि बारामती ने किस, बारामती के लिए किसने ज़्यादा किया है और बारामती इस बार कर्ज किसका उतारेगा। आप वोट दे आए?
हाँ, यस, दे दिया है।
बड़ा सुबह सुबह आ गए।
थोड़ा और जल्दी आना चाहता था लेकिन थोड़ा देरी हो गया।
आ?
<laughs> हाँ।
ये तो कल रात ही में आके बैठ जाते।
नहीं नहीं, आने नहीं देते ना। <laughs>
यार हमको भी सुबह सुबह आप ही जैसे मजेदार आदमी मिल जाते हैं। तो आप क्या करते हैं?
मेरा होटल है सिटीन चौक में होटल है, स्नैक सेंटर है।
तो मैं ये कह रहा हूं कि ये बारामती के लोगों का ये जो आज जो काम साहेब और दादा ने किया है, आज उनको कर्ज उतारने का है। पिछली बार तो दादा को आप लोगों ने आईना दिखा दिया, साहेब के साथ चले गए।
इस बार के विधानसभा चुनाव में क्या लोगों के दिमाग में चल रहा है?
नहीं, अभी इस ऐसे माहौल में लाके खड़ा कर दिया है मतदारों को इन दोनों ने कि अगर किसी को पूछा जाए कि आपको लेफ्ट आंख पसंद है या राइट पसंद है, तो ये कहना तो मुश्किल है कि भाई क्या करें। ऐसे माहौल में लाके खड़ा कर दिया है कि किसको चुने, कह नहीं सकते। अभी हर एक के मन में क्या है ये तो कोई नहीं बताएगा, और पता चलेगा तो तेईस तारीख को ही पता चलेगा।
अच्छा, एक एक बात बताओ ईमानदारी से, बारामती का कोई आदमी कैमरे पर यह कह सकता है कि मैं साहब के साथ हूं, दादा के साथ नहीं हूं, या दादा के साथ हूं, साहब के साथ नहीं हूं?
दिल से तो कोई नहीं कहेगा, मन से भी नहीं कहेगा, दिल से भी नहीं कहेगा कि मैं इनके साथ हूं। हर एक आदमी चाहता है कि दोनों साथ में रहें, हर एक आदमी चाहता है। ये कोई नहीं कहेगा कि हम दादा के साथ हैं या हम पवार साहब के साथ हैं। और चाहते तो सभी है कि दोनों एक साथ रहे।
लेकिन साहब और दादा तो कह रहे हैं कि हमारे साथ रहो, हमने ज्यादा बारामती के लिए किया है।
नहीं, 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 डायरेक्टली कोई नहीं बोल रहा, ना साहब बोलते हैं ना दादा बोलते हैं कि मैंने किया है।
किसने ज्यादा किया?
दादा भी बोलते हैं कि हम साहब की वजह से, ना हमने साहब को छोड़ा है, ना पवार साहब कह रहे हैं कि दादा ने कुछ नहीं किया है। किया तो दोनों ने है। सही बात है, फैक्ट है ना, दोनों ने किया है।
यार मैं कितनी बार बारामती आया जब से दोनों लोग अलग हुए, लेकिन खुल के कोई बोलता नहीं है।
नहीं बोलेंगे भी नहीं, क्योंकि चाहते तो दोनों को है। वही तो मैं बोल रहा हूँ ना, अगर किसी माता को बोला जाए कि भाई तुम्हारे में से दो बच्चे हैं, उनमें से कौन आपको ज़्यादातर पसंद है, माँ भी जवाब नहीं देगी।
चलिए, आप आए, बात किया, आपका बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
मुझे मालूम था आप यही बोलेंगे।
<laughs> नहीं नहीं, जो सही है वही बोलेंगे।
देखिए विपनेश, पूजा, मैं आपको बता दूं, आ, बाकी जगहों के हमारे जो साथी हैं उनके वोटरों से आप बात करें तो कुछ पता चले। ये जो आदमी, जिस आदमी से हमने बात की, बारामती के किसी भी आदमी, किसी भी वोटर से मैं बात करूंगा, वो यही बात कहेंगे कि हम साहब के साथ भी हैं, हम दादा के साथ भी हैं, यहाँ कोई दूसरा मुद्दा नहीं है। हर आदमी के दिलो दिमाग, मैं और कोशिश करके देखता हूँ। अंकल रुकिए, ओ आपने ऑपरेशन करा हुआ, थोड़ा हिंदी बोल लेते हैं?
हाँ, थोड़ा थोड़ा।
तो हम तो यही पूछने के आए हैं कि बारामती के लोगों पर किसका कर्ज ज्यादा है, साहब का या दादा का?
अभी क्या, अभी दोनों समान है, दोनों समान है। साहब, साहब थे ना वो जमाने, वो वैयक्तिक लोगों को जानते थे, वैयक्तिक किसी भी लोगों को जानते थे साहब वो पुराने जमाने में, सदुसठ साल में।
हाँ? तो ऐसा है क्या कि पुराने लोग साहब के साथ रहते हैं और यूथ दादा के साथ?
अभी आ, कुछ बोलना नहीं चाहते। आ, म्हणजे काय आहे?
अब देखिए, आप बताइए, आपको दादा पसंद है कि साहब पसंद है?
हाँ, दोनों पसंद है।
दादा पसंद है।
<laughs> चलिए, कम से कम, लेकिन देखिए एक एक फीलिंग लोगों में है कि पिछली बार साहब का साथ बारामती के लोगों ने दिया था और अजीत पवार ने पिछले 34 वर्षों में, 35 वर्षों में बारामती के लिए बहुत कुछ किया है और इसलिए विधानसभा का चुनाव है तो बहुत लोग ये भी सोचते हैं कि जैसे पूर्व की व्यवस्था रही है कि बारामती लोकसभा सुप्रिया सुले और विधानसभा अजीत पवार, ऐसे भी लोग हैं। और जो लोग भी बोल रहे हैं आप उसको न ये समझिए कि जो बोल रहे हैं वो सच ही बोल रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल राजीव, आज के टाइम पर तो हम इस स्थिति में आ गए हैं कि कुछ हम प्रेडिक्ट कर ही नहीं पा रहे, ना सर्वे के आधार पर ना जनता के आधार पर, सीधा रिजल्ट ही सब कुछ दिखा।